हाय गाइस, आज हो चुकी है 11 मार्च और 11 मार्च को एक और नया विज्ञापन जारी हुआ है और एक और नई भर्ती आई है। यानी कि अपन बात करें तो एक और सरकारी नौकरी है और वो कुछ पदों पे निकल के आई है। अगर आप सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, खासकर इसके लिए, इसमें अगर करना चाहते हैं तो ज़रूर ये वीडियो देखें। और भले ही आप भारत के हो या फिर भारत के किसी भी राज्य से हो, कहीं से भी हो, सबके लिए इसमें आवेदन होगा। वही क्वालिफिकेशन की बात करें तो वही दसवीं से स्टार्ट होगा और ग्रेजुएशन तक इसमें रहने वाला है। इसमें दसवीं वालों की अलग पोस्ट हैं, दसवीं बारहवीं है साइंस के साथ तो उनकी अलग से पोस्टें हैं। अगर आपके पास तीन साल का पॉलिटेक्निकल डिप्लोमा है तो अलग पोस्टें हैं। अगर आपके पास बीटेक है, एमबीए है, एमकॉम है या फिर इसके अलावा और कोई क्वालिफिकेशंस हैं तो सारी क्वालिफिकेशंस के अनुसार सबको एक एक पोस्ट निर्धारित कर रखी है। अब इसमें क्या होगा कि पोस्ट तो निर्धारित कर रखी है, एप्लीकेशन फ़ीस भी इसमें है, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ीस भी फॉर्म भरने के लिए आप लोगों को देना होगा, यानी कि फॉर्म भरने के लिए पैसा भी देना होगा, तो वो भी यहाँ पे दे रखा है। विज्ञापन या ऑफिशियल साइट की बात करें तो ये दोनों चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आज अपन इसी पॉइंट के ऊपर बात करेंगे और कम पदों की वैकेंसीज है। मैं सीधी बात करूं तो इसकी आवेदन प्रक्रिया अब शुरू हो चुकी है या फिर चल रही है, लेकिन इसके आवेदन की अंतिम तारीख 21 मार्च रहने वाली है। यानी कि 21 मार्च से पहले अगर आप इसमें फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए वही स्टूडेंट यहाँ पे रुके हैं, दसवीं दसवीं के साथ बारहवीं, बारहवीं के साथ डिप्लोमा, डिप्लोमा के साथ बीटेक, बीटेक या फिर इसके अलावा और कोई क्वालिफिकेशन है तो इसमें ज़रूर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखें, इसमें आईटीआई की भी डिमांड कर रखी है, अगर आईटीआई की क्वालिफिकेशन है तो भी आप लोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये पूरा एक नौ पेज का विज्ञापन है। इसमें डिटेल्स की बात करें तो एक एक डिटेल्स निर्धारित कर रखी है। मैं बात करने जा रहा हूँ broadcast engineering councillation Indian limited के अनुसार वैकेंसी 200 पेज नंबर 280 के अनुसार एप्लीकेशन are you invite जो रिक्वायरमेंट है, जिसमें फॉलोइंग मैनेजमेंट या मैनेज पावर के अनुसार एलडीसी, डीओ या जूनियर असिस्टेंट या लैब असिस्टेंट की वैकेंसीज, या कई ऐसे अन्य पद हैं जिसमें आप लोग आवेदन करेंगे। अब यहाँ पे अपन बात करें तो सीधा पोस्ट के बारे में या फिर पद के बारे में, तो यहाँ पे सबसे पहले अपन देखते हैं कि एलडीसी की वैकेंसीज कितनी निकली हुई है। तो यहाँ पे देखें एलडीसी की पोस्ट है, पोस्ट नेम ये हो गया और एंट्री जो कितनी होने वाली है दस पोस्टों पे होगी। क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है तो इसमें ये भी आप लोग देख सकते हैं और कंप्यूटर टाइपिंग इसमें मांगी गई है और सैलरी क्या रहने वाली है वो भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यानी कि चौबीस हज़ार रुपये सैलरी होगी। क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी यूनिवर्सिटी किसी भी संस्था से कंप्यूटर या टाइपिंग वगैरह कर रखी है तो लगा सकते हैं। लैब ऐसे ही लैब असिस्टेंट की बात करें तो ये लैब असिस्टेंट होगा। पोस्ट की संख्या बात करी जाए तो छः पोस्ट इसमें दे रखी है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें दसवीं, बारहवीं, डिप्लोमा, मेडिकल लैब असिस्टेंट, तो ये क्वालिफिकेशन आपके पास होना ज़रूरी है।
अब रही बात एक्सपीरियंस की, अगर एक्सपीरियंस टू इयर्स का है रिलेटिव फील्ड में तो ज़रूर लगाइएगा, तभी आप इस चौबीस चौबीस हज़ार के लिए भागीदार होंगे। नहीं तो चौबीस हज़ार नहीं मिलेगा और ना ही नौकरी मिलेगी। अगर नौकरी मिलेगी तो चौबीस हज़ार भी आप लोगों को मिलेगा। उम्मीद करेंगे कि पॉइंट ये भी क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और चीज़ों की क्लियरिटी करते हैं, कौन सी पोस्ट किसके लिए, आईटीआई की कितनी पोस्ट है, लैब टेक्निकल के देखिएगा दसवीं बारहवीं बीएससी वाले विद्यार्थी भी कर सकते हैं। मेडिकल सोशल वर्क की बात करें तो एमए की पोस्ट है और मेडिकल रिकॉर्डर टेक्निकल की बात करें बीएससी मेन तो बीएससी मांगी गई है, दसवीं बारहवीं मांगी गई है और इसमें फिजिक्स बायोग्राफी या स्पीक और इसमें ट्रांसफार्मर ओपीडी की बात करें तो उनकी अलग से है। टेक्निकल ऑफिसर की बात की जाए या फिर टेक्निकल डेंटल की बात की जाए उसकी पोस्ट एक है, दसवीं बारहवीं इसमें ये मांगा गया है। डेंटल से संबंधित सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। और इसमें बात करें और चीज़ों की जैसे जूनियर इंजीनियरिंग तो ग्रेजुएशन बीटेक के साथ होना ज़रूरी है, ये इसमें मांगी गई है। जबकि अपन बात करें इसके अंदर जैसे कि गैस का हो गया और इसमें देखिए लाइब्रेरियन हो गया, लाइब्रेरियन के लिए ग्रेजुएशन की मांगी गई है। तो यानी कि यहाँ पे अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन निर्धारित होगी। तो दोस्तों थोड़ा सा खुद इंक्वायरी कीजिएगा फॉर्म भरने से पहले पोस्ट के किस पोस्ट के लिए आप लोग भरना पसंद करेंगे। आवेदन की डेट मैंने पहले ही बता दी थी कि 21 मार्च होगी, 21 मार्च से पहले आप लोगों को आ, करना होगा। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को विज्ञापन, entry based details, education details, working experience, जिस पोस्ट के लिए वर्किंग एक्सपीरियंस मांगा गया वो, application privacy mode, payment applications, email ID या डॉक्यूमेंट्स या फिर कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब सारे सबमिट करने होंगे। फोटो और सिग्नेचर आप लोगों को लगानी होगी। जबकि अपन बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की तो एप्लीकेशन फ़ीस के लिए आठ सौ रुपये और नौ सौ पचास रुपये एक्स्ट्रा एवरी चार्जेस दिए जाएंगे। ओबीसी जनरल की बात करें या ओबीसी की बात करें आठ सौ पिचासी, नौ सौ पचास, एस सी एस टी की बात करें तो पाँच सौ इकतीस से तीन सौ चौबीस चौवन रुपये, एक्स सर्विसमैन की बात की जाए तो उनके इस तरीके से चार्जेस रहने वाले हैं। यानी कि एप्लीकेशन फ़ीस भी अलग अलग कास्ट के अनुसार अलग अलग निर्धारित कर रखी है। अब क्या होता है कि कई विद्यार्थी इसमें सवाल खड़े करते हैं कि फर्जी है, फ्रॉड है। तो दोस्तों आप जाइएगा खुद ऑफिशियली साइट पे जाइएगा और यहाँ से देखिएगा यहाँ पे है कि नहीं है। सबसे पहले तो ये देखें, क्योंकि अगर नहीं है तो फिर हकीकत में फर्जी होगी, अगर होगा इसका विज्ञापन तो फर्जी नहीं होगा। हो सकता है कि ये विज्ञापन हमने खुद ने एडिट किया हो या फिर आप लोगों को ऐसे ही बताया हो, तो इसलिए मैं पूरा क्लियर कर देता हूँ। थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे खुद इंक्वायरी करें और खुद इंक्वायरी करके आप लोग खुद फॉर्म भरें, तब जाके आप लोग देख पाएंगे, अन्यथा आप लोग समझ नहीं पाएंगे। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो काफ़ी हद तक आप लोगों को क्लियर हुआ होगा और कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें खासकर कमेंट कीजिएगा। और जो नए विद्यार्थी हैं आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं। आने वाले हर एक विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले आप ले सकते हैं। आज का इतना ही, नए अपडेट के साथ फिर एक और नए वीडियो की शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद।